तो आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे Thyroid बीमारी आखिर होता क्या है, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट इस बीमारी से बहुत ज्यादा परेशान है। क्योंकि जानते हैं दोस्तों, मेरे पास एक व्यूअर्स है, बोला था कि सर Thyroid बीमारी हो गया है, बहुत ज्यादा पैसा खर्चा हो गया, फिर भी हमको ठीक नहीं हो रहा है और हमको दो दो महीना तीन तीन महीना पर जांच कराना पड़ रहा है। आखिर ये Thyroid बीमारी है क्या, नहीं ठीक हो पा रहा है। बिल्कुल हम आपको बताएंगे वही Thyroid बीमारी जिसमें लोग बहुत ज्यादा पतले हो जाते हैं, कुछ लोग बहुत ज्यादा मोटे हो जाते हैं। और यह जो बीमारी है ना, अधिकांश पुरुष की अपेक्षा महिलाओं को सबसे ज्यादा होती है। लेकिन समझना पड़ेगा कि Thyroid आखिर होता क्या है। ध्यान से समझिएगा आप लोग को, बिल्कुल आप लोग को समझ में आएगा। आज जंप सस्पेंशन आपको हटा देंगे और बहुत आसान तरीके से बताएंगे, ज्यादा बड़ा लेक्चर हम नहीं देंगे। आपको जो लक्षण बताएंगे उस लक्षण को भी आप लोग याद करिएगा। अगर ऐसा लक्षण दिखे तो आप लोग डॉक्टर से जरूर आप लोग दिखाइएगा। बिल्कुल आप लोग स्टार्टिंग होगा जल्दी ठीक होगा, अगर बहुत दिन से हो जाएगा तो थोड़ा समय लग सकता है, ठीक है। लेकिन हाँ, अभी तक ले हमको नहीं लग रहा है कि कोई Thyroid का हाल जड़ से कोई ठीक कर सके, ठीक है। लेकिन हाँ, उस दवा से उसे कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों आप लोग याद रखिएगा, कोई भी क्वेश्चन हो आपको किसी भी बीमारी के संबंधित, आप लोग हमसे कमेंट बॉक्स और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, हम आपको मदद जरूर करेंगे। कोई भी रिपोर्ट है आप इंस्टाग्राम पर भेजिएगा, सच्चाई बताएंगे। आइए हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि Thyroid आखिर होता क्या है। ध्यान से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, Thyroid जो होता है ना, हम लोग के एक ग्रंथि होता है जो कि कहाँ होता है, हम लोग का गर्दन के नीचे होती है, एकदम तितली की आकार की होती है। और यह जानते हैं, ये जो ग्रंथि ना, ये एक हार्मोन बनाती है। कौन सा हार्मोन बनाती है? तो टी थ्री और टी फोर। दोस्तों टी थ्री को क्या बोलते हैं हम लोग? ट्राई आयोडीन थायरोक्सिन, और टी फोर को थायरोक्सिन। और जानते हैं ये जो दोनों जो हार्मोन जो है ना, इसको कंट्रोल कौन करता है? तो हम लोग का ब्रेन करता है। और वह ब्रेन में कौन करता है? पिट्यूटरी ग्रंथि जो होता है ना, वह इसको कंट्रोल करता है। और पिट्यूटरी ग्रंथि जो होता है ना, ये भी एक हार्मोन निकालती है। कौन सा हार्मोन निकालती है? स्टिमुलेटिंग हार्मोन, यानी कि Thyroid स्टिमुलेटिंग हार्मोन निकालती है। ये इसलिए निकालती है क्योंकि इसको कंट्रोल किया जा सके, क्योंकि यह जो हार्मोन जो बनाती है ना टी थ्री और टी फोर, यह क्या करती है, अगर इसका लेवल अगर आपको बढ़ जाएगा ना, ऊपर जब बढ़ेगा तो hyperthyroidism हो जाएगा आपको, ठीक है। और यही घट जाएगा तो hypothyroidism हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको hyperthyroidism हो जाएगा, यानी कि हाइपर मतलब इसका टी थ्री टी फोर के लेवल आपको बढ़ जाएगा, ठीक है, तो क्या होगा जानते हैं, आप बहुत ज्यादा पतला होने लगिएगा। और आपके हम आगे हम लक्षण बताने वाले हैं कि इसका hyperthyroidism का लक्षण क्या होता है और hypothyroidism का लक्षण क्या होता है। और टी थ्री टी फोर का लेवल जब घट जाएगा तो क्या होगा, hypothyroidism हो जाएगा। तो जब घटेगा ना तो आदमी मोटा होते चला जाता है, ये भी हम आपको हम बताएंगे, ठीक है। और साथ में दोस्तों ये भी बताएंगे कि यह जो दोनों को जो है ना कंट्रोल करता है हम लोग का ब्रेन, जिसका नाम है टीएसएच।
आप लोग डॉक्टर के पास गए होंगे तो डॉक्टर साहब आपको जांच लिखते होंगे कि टी थ्री, टी फोर और टी एस एच, यानी टी थ्री, टी फोर हम लोग का कहाँ होता है, गर्दन में होता है, और टी एस एच कहाँ होता है, हम लोग का ब्रेन में होता है। जो Thyroid स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है वो छोड़ता है कौन, पिट्यूटरी ग्रंथि, और इसको कंट्रोल करने के काम करती है। यह जो जो हार्मोन जो होती है टी थ्री, टी फोर, ये क्या करती है, मेटाबॉलिज्म को क्या कहते हैं, कंट्रोल करने के काम करती है। यानी मेटाबॉलिज्म क्या है, हम लोग जो भी चीज खाते हैं ना उसको एनर्जी में कन्वर्ट करने के काम करती है, ठीक है। अगर यही सही से नहीं काम करेगा तो क्या होगा कि अगर बहुत जल्दी अगर बढ़ जा रहा है टी थ्री, टी फोर तो बहुत जल्दी क्या होता है, एनर्जी को लॉस कर देता है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा थकान कमजोरी महसूस होने लगती है। और अगर वही कम हो जाती है तो क्या होता है कि एनर्जी नहीं बना पाती है, मेटाबॉलिज्म सही से नहीं बना पाती है, जिसकी वजह से बॉडी में भी एनर्जी नहीं मिलती है। तो दोनों में, हाइपर में और हाइपो में बॉडी में एनर्जी नहीं मिल पाती है हाली, समझ गए, इसलिए नहीं मिल पाती है। अगर बढ़ जाता है तो क्या होता है कि बहुत जल्दी एनर्जी खत्म कर कर अपना खत्म कर लेता है, और नहीं बढ़ता है तो सही से एनर्जी नहीं मिल पाती है उसको, जिसकी वजह से भी कमजोर होती है। दोनों में दिक्कत है। आइए हम अब हम लोग जानते हैं कि hyperthyroidism और hypothyroidism का लक्षण क्या होता है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे दोस्तों hyperthyroidism, ठीक है। hyperthyroidism में क्या होता है कि वजन गिरते चला जाता है। क्यों गिरता है? क्योंकि टी थ्री टी फोर का लेवल बढ़ा हुआ रहता है, तो क्या होता है कि वजन गिर जाती है। इसके बाद मांसपेशी में भी बहुत ज्यादा दर्द होने लगती है और अनियमित मानसिक धर्म होने लगती है, यानी कि जो महिला होती है ना, महिलाओं को अधिकांश होती है, तो क्या होता है कि बहुत ज्यादा मानसिक धर्म में रुकावट आने लगती है, यानी कि कभी दस दिन पा जाएगा, पंद्रह दिन पा जाएगा, एक महीना में दो तीन बार आ जाएगा, ऐसा हो जाएगा, कभी कभार बहुत ज्यादा लेट भी कर देता है। इसके बाद क्या होता है कि hyperthyroidism में क्या होता है कि पहले बॉडी में जो ना गर्मी बहुत ज्यादा उसको महसूस होने लगती है, थोड़ा सा भी गर्मी होगा लगेगा कि बहुत ज्यादा गर्मी हो गया। इसके बाद चिड़चिड़ापन बहुत ज्यादा होता है और साथ में जानते हैं कमजोरी भी बहुत ज्यादा होती है और कब्ज की समस्या एनी टाइम बना रहता है, यानी कि पेट की भी समस्या उनको एनी टाइम रहने लगता है। किसमें, hyperthyroidism में। और देखिए hyperthyroidism में यह भी समस्या दिखाई देती है, क्या होता है कि इसमें देखते हैं ना यह जो है बढ़ने लगती है, यानी घेघा की तरह आपको होने लगी, ये भी लक्षण दिखाई देने लगेगा, ठीक है। और hypothyroidism में क्या होता है, hypothyroidism में क्या होता है कि टी थ्री टी फोर का लेवल जो होता है ना वह क्या होता है, कम होता है, नहीं बढ़ता है, तो जिसकी वजह से टीएसएच का लेवल बढ़ जाती है तो शरीर क्या होता है कि मोटा होने लगता है, ठीक है, यानी उसमें कहते हैं कि वजन बढ़ने लगता है, किसमें, hypothyroidism है। इसके बाद दोस्तों क्या होता है कि थकान बहुत ज्यादा महसूस होती है। क्यों थकान महसूस होती है? क्योंकि क्या होता है कि हार्मोन जो है ना बना नहीं रहती, मेटाबॉलिज्म जो है सही से काम नहीं कर रही, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि बॉडी में एनर्जी नहीं मिल पा रही, कन्वर्ट सही से नहीं हो पा रहा है। इसके बाद भूलने की बीमारी उनको होने लगती है और रूखे बाल हो जाती है, चेहरा भी रूखापन आपको दिखाई देगा, बाल झड़ने लगता है, ये सब लक्षण दिखाई देने लगती है। इसके बाद आवाज में भी भारीपन यानी कड़ापन आने लगता है। इसके बाद ठंड चीज जो है ना उनको बर्दाश्त नहीं हो पाते हैं hypothyroidism में। hypothyroidism में क्या होता है कि ठंड चीज बर्दाश्त नहीं हो पाता है, जो लोग मोटे बहुत ज्यादा होते हैं उनको ठंड चीज बर्दाश्त नहीं होता है, जिसकी वजह से उनको बहुत ज्यादा पेन भी होता है यानी दर्द होता है बॉडी में। इसके बाद कब्ज की समस्या रहता है, उनको भी पेट की समस्या रहता है, hypothyroidism में भी रहता है, ठीक है। और साथ में सूजन भी बहुत ज्यादा दिखाई देती है, सर में, पैर में, चेहरे पे, ये सब में सूजन दिखाई देने लगती है। दोस्तों दोनों को लक्षण सेम यही चीज दिखाई देती है। अब हम लोग समझेंगे कि इसका कारण क्या होता है, ठीक है, कारण हम लोग समझेंगे। देखिए इसका जो मेन जो कारण है, आप लोग जानते हैं कि आयोडीन की कमी से होता है। तो आयोडीन का लेवल अगर जरूरत से ज्यादा हो जाएगा या कम हो जाएगा, इसकी वजह से भी आपको Thyroid हो सकता है। अगर ज्यादा हो जाएगा तो आपको क्या होगा कि hypothyroidism हो जाएगा, hyperthyroidism हो जाएगा, कम हो जाएगा तो hypothyroidism हो जाएगा, ठीक है। ये सब लक्षण दिखाई देने लगती है, यानी कि नॉर्मल समझिए कि खान पान के गड़बड़ी की वजह से आपको Thyroid हो सकता है, ठीक है। तो खान पान आप लोग बिल्कुल ठीक रखिए। इसके बाद दोस्तों क्या होता है, कभी भी hypothyroidism में, ठीक है, हाइपर hyperthyroidism में, hyperthyroidism में क्या होगा कि यहाँ पे कभी भी अगर आपको ट्यूमर हो जा रही है या आपको इसमें सूजन हो जा रही है तो हाइपो hyperthyroidism होने की संभावना दोस्तों आपको बढ़ जाती है, ठीक है। इसके बाद आपको कोई भी लंबा समय से कोई बीमारी है, इसकी वजह से भी आपको hyperthyroidism की बीमारी हो सकता है। इसके बाद आयोडीन की कमी तो हो गया कि आयोडीन की कमी बेसी होगा ज्यादा होगा, इसकी वजह से भी आपको हो जाएगा। और कुछ अनुवांशिक रोग होता है कि अगर आपके माता पिता को या घर में किसी को भी है, उस इस कारण से भी आपको Thyroid की बीमारी हो सकता है। और गलत खान पान तो कंफर्म है, गलत खान पान गलत लाइफ स्टाइल होगा आपको हो जाएगा, ठीक है। तो गलत खान पान गलत लाइफ स्टाइल ठीक रहेगा, बिल्कुल ठीक रहेगा। और hypothyroidism में क्या होता है कि शरीर में जो है ना आयोडीन की कमी, इसमें भी आयोडीन की कमी ज्यादा हो जाएगा कम हो जाएगा, तो इसकी वजह से हो जाएगा। अगर आपको आयोडीन की कमी हो जाएगा तो वो आपको hypothyroidism की संभावना आपको हो सकता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों पिट्यूटरी ग्रंथि, यानी नहीं बोले कि ब्रेन छोड़ता है, हार्मोन छोड़ता है, पिट्यूटरी ग्रंथि जो होता है वह हार्मोन छोड़ता है, Thyroid स्टिमुलेटिंग हार्मोन। तो अगर उसमें कोई भी प्रकार की दिक्कत हो जाती है तब भी आपको hypothyroidism हो सकता है। कभी आपको बहुत दिन से बैक्टीरिया इन्फेक्शन आपको हुआ, इसकी वजह से भी कभी कल आपको Thyroid टीएसएच का लेवल बढ़ा हुआ आपको महसूस हो सकता है। कुछ दवा का साइड इफेक्ट होता है, इसकी वजह से भी आपको hypothyroidism हो सकता है। और गलत खान पान गलत लाइफ स्टाइल तो कंफर्म है, इसके वजह से भी आपको हो जाएगा। तो दोस्तों एक सबसे बड़ी मेन जो रीजन रखती है ना वो गलत खान पान और गलत लाइफ स्टाइल। इसलिए दोस्तों बोलते हैं कि साफ सुथरा खाना खाइए और इसके बाद आप सुबह उठ के योगा एक्सरसाइज करिए ताकि ब्रेन सही रहे और ब्रेन ये दोनों को कंट्रोल करके रखे, ठीक है। आप लोग इतना जरूर करिएगा।